Hello YouTube family, good morning. तो आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए दोस्तों। तो अभी मैं सो के उठी हूँ, अभी कुछ की नहीं हूँ और यहाँ पर ही मैं अभी किचन में आप लोग से बात कर रही हूँ और यहाँ पर ही मैं चाय चढ़ाया है। तो चाय बनाने के बाद नाश्ता बनाएंगे दोस्तों, अभी नाश्ता नहीं बना रहे हैं तो अभी चाय अभी बन रहा है दोस्तों। तो सोचे कि आप लोग से कुछ बात कर लेते हैं। और इधर में ना तेल कल रात को बनाए थे पूड़ी दोस्तों, तो वही तेल कल रात को नहीं रखे थे, ढक कर रख दिए थे, गरम था इसी चलते, तो यहाँ पर वही रख रही थी। और आटा पहले गूँथ लेंगे, उसके बाद मैं बनाऊंगी नाश्ता। में बनाएंगे पटल का भुजिया और रोटी बनाएंगे दोस्तों। तो जब तक हम नाश्ता बना रहे हैं तो आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस कीजिए दोस्तों, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करे तो नोटिफिकेशन आपको तक पहुंचे दोस्तों। तो मैं यहाँ पर ही पटर को छील रही थी, क्योंकि जो थोड़ा कल का आया हुआ है दोस्तों, तो थोड़ा ऊपर छीलने के बाद ना जो हमारे भुंजिया का जो स्वाद होता है दोस्तों तो बढ़ जाता है, ऐसे इसका स्वाद कम देता है, इसीलिए ऊपर का एरिया जो होता है दोस्तों तो इसको निकाल देते हैं चाकू का मदद से, तो अच्छा लगता है दोस्तों। और इसमें ज़्यादा मसाला नहीं ऐड करेंगे, मैं भुंजिया में ज़्यादा मसाला नहीं देती हूँ, बस हल्दी, गोलकी जीरा पाउडर और नमक, बस सिंपल तरीके से मैं भुंजिया बनाती हूँ दोस्तों। और बस इतना ही में मेरा भुंजिया बनकर रेडी हो जाता है दोस्तों। और इधर में भुंजिया को लो फ्लेम पे कर दिए हैं दोस्तों। कल शाम का कुछ कपड़े धोए थे दोस्तों, तो वही मैं पसार देती हूँ, क्योंकि यहाँ पर ही मौसम ना थोड़ा ख़राब चल रहा है दोस्तों, बादल किया हुआ है, तो मेरा कपड़ा जो है ठीक से नहीं सूख रहा है दोस्तों। तो ये कल का है, तो मतलब अभी तक ये नहीं सूखा है दोस्तों। कल दिन भर इसको बाहर में ही छोड़ दिए थे पर नहीं सूखा है। और कुछ कपड़े तो मेरे रूम में मतलब रख दिए हैं दोस्तों। चलिए दिखाते हैं आप लोग का, सब पसारे हुए हैं रूम के अंदर। ये देखिए, ये जान ये कपड़ा ना दो दिन पहले धोए थे दोस्तों वॉशिंग मशीन में दोस्तों, तो ये अभी तक मतलब सूखा नहीं है, पूरा क्लियर नहीं सूखा है दोस्तों, क्योंकि मौसम की वजह से नहीं सूख रहा था। तो मतलब थोड़ा थोड़ा गीला भी है और सरफ का जो स्मेल होता है दोस्तों तो ये ठीक से ख़त्म नहीं हुआ है। दो दिन रखने के बाद होता है ना सरफ का स्मेल आने लगता है, तो इसी चलते मैं रूम में दे दी हूँ कि जो पंखा है ना, तो पंखा जब चलाएंगे तो इसका स्मेल ख़त्म हो जाएगा, थोड़ा सूख भी जाएगा दोस्तों। तो इसी चलते मैं रूम में दे दी। और बाहर में बादल किया हुआ है दोस्तों, तो बार बार बारिश आ जा रहा है, तो इसी चलते मैं बार बार इसको उठा रही थी। दो बार इसको मैं कल ना दो बार उठाई और फिर अंदर लाई मतलब कल दो बार इसी तरह मैं करते रही। और ज़्यादा कपड़ा था दोस्तों तो इसी चलते मैं सोची कि बार बार कितना निकालते रहूँगी। तो इसी चलते मैं इसे रूम में दे दिए हैं ताकि ऐसे आराम हो जाए और कुछ इधर में कुछ कपड़े था दोस्तों, बिखरा पड़ा हुआ था दोस्तों तो इसी चलते मैं इसे सरिया कर रख रही थी। कितनों भी मतलब सरिया के रखते हैं, फिर भी ऐसे बिखरिए जाता है, राध्या है तो वो अपना कपड़ा पसंद से अपना सब चेक करते रहती है कि कौन अच्छा लगेगा तो वो सब कपड़ा छिड़िया कर रख देती है दोस्तों, जो हम निकाल के देते हैं ना, वो पसंद नहीं करती है दोस्तों तो इसी चलते वो अपना कपड़ा बिखार देती है, जबकि उसके लिए ये दो बास्केट जो बोलते हैं ना, उसको बास्केट उसी के चलते मैं रखी हूँ कि इसका कपड़ा इधर उधर बिखरे नहीं, लेकिन फिर भी आराध्या जो है ऐसे बिखार देती है। तो बस हमको इसको रखना रहता है फोल्ड करके, उस को अपना मनमानी करना रहता है दोस्तों तो उसको छोड़ देते हैं, क्योंकि बच्चे जो होते हैं ना दोस्तों तो अपना मन के ही होते हैं। सियाने का बात उतना नहीं सुनते हैं दोस्तों तो इसी चलते मैं उसको मनमानी करने देती हूँ। अभी उतना उसका ज्ञान भी नहीं है दोस्तों, बस वो अपना मनमानी करते ही रहती है। और कपड़ा सरियाने के बाद मैं दोस्तों चलते हैं, गैस चूल्हा पोंछ लेते हैं दोस्तों, और उसके बाद नहाएँगे, तब खाना बाद में बनाएँगे, एक घंटा बाद बनाएँगे दोस्तों। हस्बैंड तो आठ बजे ही चले गए ड्यूटी दोस्तों तो यहाँ पर ही मैं नहाने के बाद मैं आप लोग से कुछ बात कर रही थी। आवाज़ ऐसे ऊपर से डाल रही हूँ दोस्तों, जो आवाज़ में इसमें सेप था दोस्तों तो उसको हटा दिए। मैं कुछ कुछ मतलब आप लोग को बता रहे थे दोस्तों। और ये जो कपड़ा देख रहे हैं दोस्तों तो ये मेरे किचन का मतलब किचन में ही अलना रखा हुआ है दोस्तों, और कहीं पे जगह नहीं है तो यहाँ पर ही हम लोग कपड़ा रखते हैं दोस्तों। किचन में जगह था थोड़ा तो यहाँ पर ही आया रख दिए, क्योंकि यहाँ पर ही धूल गर्दा गर्दा जो है कम पड़ता है तो इसी चलते यहाँ पर ही रख दिए दोस्तों। और इधर में थोड़ा थोड़ा मोटर पानी दे रहा था तो मैं यहाँ पर ही भर रही थी दोस्तों। और यहाँ पर ही मैं बना रही थी चावल और soyabin आलू का सब्ज़ी बना रहे थे दोस्तों। यहाँ पर ही तो आलू को इलेक्शन चूल्हा पर उबाल लिए हैं। लाइन रहता है दोस्तों तो यहाँ पर कुछ कुछ मतलब जो करने लायक होता है तो इलेक्शन चूल्हा पर कर लेते हैं, क्योंकि फिर लाइन कट जाता है तो अभी लाइन कटा हुआ है। जैसी आलू का जो बंद किए आलू उबलने के लिए तो लाइन तुरंत ही कट गया दोस्तों। तो मेरा यहाँ पर ही तो काम हो चुका है, अब लाइन कब आए उससे मेरा मतलब अब नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं आलू को काट रही थी चाकू के मदद से यहाँ पर ही सब्ज़ी के लिए दोस्तों।
और यहाँ पे soyabin उबलने के लिए मैं छोटा सा कढ़ाई में दोस्तों इसको उबाल लिए हैं और उसको भूंज भी लिए दोस्तों। तो यहाँ पर ही आलू का थोड़ा फ्राई कर लिए दोस्तों, ऐसे अच्छा लगता है। और यहाँ पर ही प्याज, हरी मिर्च, तेज़पत्ता इसको फोरन में डाले हैं दोस्तों। तो इस तरह मैं आलू और soyabin का सब्ज़ी बनाती हूँ दोस्तों। सब्ज़ी soyabin और आलू का सबका बनाने का अलग अलग आइडिया होता है दोस्तों। तो ये मेरा आइडिया है, इस तरह मैं बनाती हूँ। आप लोग किस तरह बनाते हैं मुझे नहीं पता, सबको अलग अलग होता है दोस्तों। तो यहाँ पर ही मसाला सब ऐड कर रही थी, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, सरसों पाउडर और थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डाले हैं दोस्तों। ज़्यादा नहीं डालें क्योंकि हरा मिर्च भी डाले हैं तो ज़्यादा तीखा सब्ज़ी यहाँ पर मैं नहीं बनाऊंगी। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी भी हो चुका है दोस्तों, आलू और soyabin का। तो ज़्यादा इसे सूखने नहीं दूँगी क्योंकि ये खाएंगे अथी चावल के साथ में खाएंगे दोस्तों। तो इसी चलते अब गैस को बंद कर दी दोस्तों। तो ये देखिए किस तरह मौसम बनाया हुआ है दोस्तों। तो तो अभी टाइम हो रहा है दो बज रहा है दोस्तों। तो जो कपड़ा दिए थे अंदर में थोड़ा सा धूप निकला था दोस्तों, तो अंदर से निकाल के मतलब बाहर में पसार दी। और जैसे पसारे आधा घंटा हुआ दोस्तों, ये देखिए फिर से मतलब बूंदा पड़ने लगा दोस्तों। मतलब कल से मतलब यही हो रहा है दोस्तों, बार बार कपड़ा उठा रहे हैं फिर डाल रहे हैं और उसके बाद पानी होने लग रहा है दोस्तों। तो इसी चलते हम लोग का परेशानी बढ़ जाता है। तो वही हस्बैंड यहाँ पर ही दोस्तों बोल रहे हैं कि उठा ही लेते हैं, ये बार बार मतलब पानी पड़ते रहेगा तो मैं फिर से इसको रूम में ही दे देंगे, क्योंकि इधर में अब बारिश बार बार आते रहेगा तो हम लोग कपड़ा नहीं छोड़ेंगे दोस्तों। तो अभी इसको उठा लेते हैं, हस्बैंड उठा रहे हैं, हम नहीं उठा रहे हैं दोस्तों। उन्होंने बोले कि मैं ही सब उतार लेती हूँ। ठीक है दोस्तों, वीडियो को बंद करती हूँ, वीडियो <laughs> लॉन्ग हो रहा है तो आप वीडियो को बंद करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर ही ठंडा ठंडा हवा चल रहा है तो अच्छा भी लग रहा है देखने में दोस्तों। मौसम जब बनाता है तो अच्छा लगता है। यार इधर देखिए आराध्या क्या कर रही है, ये अपना खिलौना लेकर इधर उधर घूमते रहती है पूरा बाउंड्री में सब बच्चे के साथ, क्योंकि इसका भी छुट्टी है ना। ठीक है दोस्तों।